Hello and welcome back to my YouTube channel mechanical vitamin. आज हम बात करेंगे descriptive paper के बारे में, जो कि आपका आईबी exam में भी है, साथ में आपका CSIR SO ASO के पेपर में भी है। And this particular session will be beneficial for UPSC as well as UPPSC के essay, essay portion के लिए, ठीक है। सो आप मेक श्योर करिए आप एक पेन और पेपर लेकर के बैठिए, ताकि आने वाले जो कुछ भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा उसको आप अच्छी तरीके से नोट डाउन कर सकें, ठीक है। बाकी की जो, अ, डेली अपडेट्स जो रहते हैं या डेली टॉपिक्स जो गिवन होंगे एसे के, वो मेरे TELEGRAM चैनल पे मैं अपलोड कर देता हूँ। Timing of uploading the essay question will be from 2 to 4, 2 बजे मैं अपलोड कर दूंगा, आप 4 पर सबमिट कर सकते हैं एंड और you can submit 5, that's it, ठीक है। ये आपको डेली प्रैक्टिस के लिए रहेगा, ये पर्टिकुलर मैंने इनिशिएटिव खुद लिया है। सो मेक श्योर करिए कि आप TELEGRAM ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। TELEGRAM का जो लिंक रहेगा वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। <clears throat> अब आगे थोड़ा बढ़ते हैं। सबसे पहले जैसा कि मैंने बताया, ये आपके आईबी exam जो है, और ये कौन सा अप्रोच है, ट्राइड एंड टेस्टेड अप्रोच है। ये ऐसा नहीं कि मैं मतलब कि अपने मन से ये चीज़ें बता रहा हूँ। This is very well tried and tested. It is tried by me also and many other aspirants और मेनी अदर सीनियर्स जो अच्छे खासे जो preparation कर चुके हैं इन दिस पर्टिकुलर फील्ड, जिनके पास और भी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, वहाँ से ये, अ, स्ट्रैटेजीज उठाई गई हैं और मेरे खुद के एक्सपीरियंसेस भी मैंने इंक्लूड किए हैं, ठीक है। So it will be beneficial for you all. तो मेक श्योर करिएगा वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा, ओके, क्योंकि मेजर फोकस जो अभी है वो है CSIR SO ASO के लिए, ठीक है। तो पेपर थर्ड जो है, after clearing the cut off of, uh, paper 1 and paper 2 both, मतलब combined out of 350 what ever जो भी परसेंटाइल आप लोगों का बनेगा, वो पूरे परसेंटाइल के बेसिस पे आपको जो मार्क्स मिलेंगे। If you clear the particular cut off, you have to give paper 3। Paper 3 consist of क्या, descriptive paper, total marks will be 150 and the time will be 2 hours, ठीक है। सो अब बहुत ध्यान से सुनिएगा, अभी मेजर फोकस मैं CSIR SO ASO पे कर रहा हूँ, बट जो आने वाली जो एसे की ट्रिक्स रहेंगी वो सबके लिए बेनिफिशियल रहेगी, okay. सो CSIR SO ASO के लिए अगर आप देखेंगे तो 150 मार्क्स है, टाइम है 2 आवर्स, 2 आवर्स मतलब 120 मिनट्स, ओके। 120 मिनट्स में आपको 150 मार्क्स attempt करने हैं। इसमें मज़ेदार बात क्या है, प्रीसाइज राइटिंग जो है वो 30 मार्क्स की है और लेटर और एप्लीकेशन राइटिंग 20 मार्क्स के हैं। तो पहले ये दोनों समझ लेते हैं, मैं थोड़ा सा इंट्रो दे देता हूँ ताकि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ जाए, बाद में बड़े टॉपिक पर आते हैं। तो प्रीसाइज राइटिंग में क्या होता है, जनरली एक कॉम्प्रिहेंशन दिया होता है, ठीक है, और उस कॉम्प्रिहेंशन को एकदम संक्षेप में, ठीक है, एकदम मतलब शॉर्ट में आपको लिखना रहता है एक पर्टिकुलर वर्ड के अंदर, गिवन वर्ड्स के अंदर, लाइक 500 वर्ड्स और 200 वर्ड्स। लेकिन उस शॉर्ट में ऐसा नहीं कि आपको उसी पैराग्राफ में से लाइनें उठा करके सीधा का सीधा कॉपी पेस्ट कर देना है। आपको क्या करना है, आपको उस पैराग्राफ को ढंग से पढ़ना है। लेखक या ऑथर जो जहाँ से भी वो पैरा लिया गया है वो कहना क्या चाह रहा है उसका आपको कॉन्टेक्स्ट समझना है। क्या समझना है? कॉन्टेक्स्ट समझना है। किस, किस बारे में वो बात कर रहा है, किस लिए वो बात कही जा रही है और उसका क्या नतीजा निकल रहा है। सो, आपको ये पूरा अपने पर्सपेक्टिव से चीज़ों को रखना है। ऑथर जो कह रहा है वो तो रखना ही है, साथ में इसमें अपना भी आपको इंक्लूड थोड़ा बहुत करना रहता है। So precise writing is 30। Letter और application writing is not a major task. आपको बस क्या पता होना चाहिए, फॉर्मेट पता होना चाहिए। तो लेटर और जो आपका एप्लीकेशन राइटिंग है वो आप बहुत आसानी के साथ कर लेंगे। So 50 marks is in your hand. लेकिन मेजर जो फैक्टर आएगा वो कहाँ पर आएगा, एस्से पर आएगा। क्यों? क्योंकि एस्से दो क्वेश्चन आएंगे 100 मार्क्स का। लेकिन अभी क्लियर आउट नहीं है कि one question will be of 100 marks और, अ, two question will be of 50 and 50 marks. ऐसा कहीं पर भी अभी तक कुछ ऐसा क्लैरिफिकेशन नहीं है। ये तब होगा क्लैरिफिकेशन जब आपका पेपर 1 और पेपर 2 का जो, अ, कंबाइंड रिजल्ट है वो जब आ जाएगा, उसके बाद क्लैरिफिकेशन आएगी इसके बारे में। तो फ़िलहाल के लिए आप लोगों का जो, अ, preparation की जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, अगर आप लोग कॉन्फिडेंट हो कि आपका पेपर 1 और पेपर 2 निकल जाएगा कंबाइंड वे में, सो आप पेपर 3 की तैयारी में लग सकते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। क्योंकि आप लोगों को पता है मार्च फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक तक में आपका रिजल्ट आने की पूरी संभावना है और मार्च एंड या अप्रैल फर्स्ट वीक तक में आपका पूरा का पूरा ये आपका पेपर 3 जो रहेगा वो कंडक्ट होने की मतलब मेरे हिसाब से संभावना है, अगर इलेक्शन कमीशन का कोई नया आदेश नहीं आता तो। But that is up to them. अभी जो हमारे पास काम है वो है एस्से पर फोकस रखना। सो आज का जो मेन टॉपिक रहेगा वो essaywriting पर रहेगा। ओके, now before starting हम लोग को पता होना चाहिए इस डिपार्टमेंट में, एस्से के डिपार्टमेंट में मिथ्स कौन-कौन से हैं। मिथ्स मतलब जो ऐसी अफवाह फैली हुई है, झूठ जो फैला हुआ है कि आपके पास ग्रेट राइटिंग स्किल होनी चाहिए, ऐसा नहीं है। ग्रेट नहीं होना चाहिए, आपके पास बस राइटिंग स्किल होनी चाहिए। ओके, रिच वोकैबुलरी होना चाहिए, नहीं, this is also not required. कुछ लोग कहते हैं कि आप टॉपर्स के एस्से को मेमोराइज कर लीजिए और उस, उसी को आप लिख दीजिए, क्या ये पॉसिबल है? नहीं, पहली बात तो ये पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात, अगर आप रट भी लेंगे और वो टॉपिक नहीं आएगा तो फिर आप अपने लॉस में रहेंगे। मेमोराइज फैक्ट्स, क्या फैक्ट्स और फिगर्स बहुत ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत है? नहीं, ये भी सही नहीं है। और क्या आपको पूरी तरीके से इन डेप्थ नॉलेज चाहिए आपको लिखने के लिए? तो ये बात भी गलत है। इन डेप्थ पूरा का पूरा आपके पास नॉलेज ना भी हो तब भी आप ऐसे या निबंध कह लीजिए उसको आप बेहतरीन तरीके से, बेहतर तरीके के साथ लिख सकते हैं। ओके, नाउ अब आप लोगों को कुछ चीज़ें ऐसे को लिखने के पहले आप लोगों को इतना दिमाग में रहना चाहिए कि आप टॉपिक के आसपास रहिएगा, टॉपिक से दूर मत भटकिएगा। ये आपका कोई यूनिवर्सिटी का exam नहीं है जो आप कैसे भी लिखते चले जाओ, पन्ने भरते चले जाओ और आपको उसके हिसाब से नंबर मिलेंगे, ऐसा नहीं है। सो, आपको हमेशा टॉपिक, जो भी टॉपिक दिया गया है उस टॉपिक के आपको आसपास रहना है, ताकि आप लोगों को प्रॉपर क्लैरिफिकेशन हो सके कि भैया मतलब जो पढ़ने वाला, जो एग्जामिनर रहेगा उसको पूरा क्लैरिफिकेशन हो सके कि हाँ आप पूरी तरीके से शुरू से लेकर के अंत तक आप टॉपिक के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। उसके बाद जो भी आइडियाज़ जो आपके दिमाग में आ रहे हैं उसको प्रॉपर तरीके से अरेंज करना is also a major portion, is also a major portion. साथ में क्या, जो भी चीज़ें हैं उसको कंसाइज वे में एंड प्रीसाइज वे में, प्रीसाइज मतलब इधर उधर की बातें ना करते हुए आपको वो चीज़ लिखनी है। I hope ये तीन बातें आप लोग कभी भी कोई भी ऐसे लिखेंगे उसमें आपको ये तीन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Okay, now let us suppose अभी के लिए मान करके चलिए, क्योंकि अभी तो हमारे पास कोई ऐसा क्लैरिफिकेशन है नहीं कि 500 वर्ड्स लिखने हैं या 1000 वर्ड्स लिखने हैं, बट हम लोग एक स्टैंडर्ड एसे मान करके चलते हैं। Standard essay, let us suppose standard essay is of 1000 words, ठीक है, और 1000 वर्ड्स के ही लगभग आते हैं आपकी यूपीएससी में, क्योंकि यूपीएससी से बड़ा अभी कोई स्टैंडर्ड है नहीं इंडिया में। Okay, so we will consider that as your, uh, particular कि ये हमारे एक टाइप का आइडियल थिंग है कि कुछ ना सही तो यूपीएससी को माइंड में रख करके अगर हम लोग preparation करेंगे सो आपके जो बाकी exams के जो एसे वगैरह रहते हैं वो भी आसानी के साथ हो सकते हैं। तो यूपीएससी में जनरली 1000 वर्ड्स के एसेज आते हैं, ठीक है। सो हम लोग 1000 वर्ड्स को एक स्टैंडर्ड मान करके चलते हैं। उस 1000 वर्ड्स में आपको ध्यान में क्या रखना है कि जो एसे के पार्ट होते हैं उसमें इंट्रोडक्शन होता है, फिर बॉडी होती है एंड then conclusion होता है, ठीक है। अब ये मैंने जो लिखा है this is not कि इतना ही होना चाहिए, आप 200 से 300 भी कर सकते हैं, there is no बाउंडेशन। 200 से कम मत रखिए और 300 से ज़्यादा तो बिल्कुल भी मत रखिएगा। 200 से थोड़ा बहुत कम चलेगा, 150 180 चलेगा, लेकिन आप 300 के ऊपर मत रखिएगा, ठीक है। बॉडी को आप थोड़ा इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं and conclusion you can change this. मैंने आपको बस एक एस्टिमेट बताया हूँ कि कुछ ना सही इंट्रोडक्शन में आप लगभग 1/3 रखिएगा। 1/3 में आप कहोगे सर 330 होते हैं, पर 330 नहीं, आप 300 के ऊपर मत ही जाना, आप 300 तक रहना, मैक्सिमम 300 तक रहना। उसके हिसाब से फिर आप बाकी की चीज़ें लिखना, कैसे लिखना है, क्या-क्या लिखना है, क्या करना है, we will discuss it in detail, there is nothing to worry about. Okay, नाउ सबसे पहली चीज़ ये है, जब भी कोई टॉपिक दिया हो आपका काम रहेगा उस टॉपिक को तोड़ना, डीकंस्ट्रक्ट करना, उस टॉपिक को तोड़ना। नाउ टॉपिक को तोड़ना मतलब let us consider an example, ठीक है। हम लोग एक यूपीएससी का ही क्वेश्चन लेते हैं, यूपीएससी का ही क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या आया था, यूपीएससी का ही एसे का क्वेश्चन आया था। लेट अस सपोज एक क्वेश्चन ले लेते हैं। Question was technology, technology cannot replace man power, cannot replace man power. Okay, let us suppose हम लोग ये वाला टॉपिक ले लेते हैं, क्या technology cannot replace man power. Now आपके सामने ये टॉपिक आ गया, अब हमारा काम क्या है, आप मान लो कि you are just a basic student, आपको उतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं भी है, तब भी आप कैसे अप्रोच कर सकते हैं, मैं आपको वो आइडिया देता हूँ। सबसे पहला काम रहेगा डीकंस्ट्रक्ट करना, ठीक है। डीकंस्ट्रक्ट मतलब आपको इस पूरे टॉपिक में मेजर वर्ड्स उठाने हैं सबसे पहले, ठीक है। तो ये कैनॉट, रिप्लेस, ये सब हटा दीजिए तो आपके पास दो वर्ड्स बचते हैं, एक बचता है टेक्नोलॉजी और एक बचता है मैन पावर। ओके, ऐसे ही करके लेट अस सपोज एक और एग्जांपल लेते हैं, यस एक और एग्जांपल लेते हैं, यूपीएससी का ही लेते हैं, ठीक है। सो यूपीएससी का एक क्वेश्चन था, words are sharper than the two edged sword, the two edged sword, ठीक है। शब्द जो होते हैं वो ज़्यादा, अ, नुकीले या शार्प होते हैं दो धारी तलवार के कंपैरिजन में, ठीक है। इसके बारे में आपको ऐसे लिखना था। ओके, नाउ अब इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे, so words are sharper than two edge sword, इसमें मेन important वर्ड क्या है, वर्ड्स है जिसके बारे में बात हो रही है, किस तरीके के हैं वो, सॉर्ड जैसे हैं। सो आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको डीकंस्ट्रक्ट करना है। डीकंस्ट्रक्ट मतलब आपको दो टॉपिक्स में उस चीज़ को तोड़ना है, दो वर्ड्स में उस चीज़ को तोड़ना है जो भी आपको दिया हो। आप दो से तीन भी कर सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है, बट मेजरली कोशिश यही करिएगा कि आप दो वर्ड्स में उसको तोड़िएगा, दो वर्ड्स उसके मेजर जो रहेंगे वो आपको लेना ज़रूरी है। ओके, नेक्स्ट, उसके बाद आपको important कीवर्ड्स करने हैं, वही डीकंस्ट्रक्शन में है। जैसे इसमें क्या हो गया, technology as well as man power, और इस केस में क्या हो गया, वर्ड्स और सॉर्ड, ठीक है। यहाँ पर आपके दो वर्ड, मतलब दो आपके पास कीवर्ड्स आ गए।
ठीक है। नाउ सबसे पहला काम जो आप करेंगे, सबसे पहला काम जो आप करेंगे, you have to before writing essay. ये मैं कब बता रहा हूँ, क्योंकि यू, मैं मान करके चल रहा हूँ कि आप में से सब लोग अभी बिगनर स्टेज पर हो, ठीक है, मान करके चल रहा हूँ कि अभी सब लोग बिगनर स्टेज पर हो। तो बिगनर के लिए क्या करना पड़ता है, you should take a little time, क्योंकि आप अभी लिखना शुरू करोगे। सो सबसे पहला काम क्या रहेगा, आप एक रफ पेपर उठाइए। रफ पेपर पे आप सबसे पहले दो वर्ड्स को अलग-अलग लिख लीजिए। जैसे पिछला वाला लेते हैं टेक्नोलॉजी, हमने दो वर्ड्स लिख लिए थे, technology and man power, and man power. अब इससे रिलेटेड में आपको जो भी वर्ड्स याद आ रहे हैं, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड एआई हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, ठीक है, मशीन लर्निंग हो गई, ठीक है, उसके बाद आपका आ गया वर्चुअल रियलिटी आ गई, ठीक है, मशीन्स आ गई, ओके, रोबोट्स आ गए, ये जो कुछ भी आपके दिमाग में आ रहा है वो चीज़ आप इसके बारे में लिख दीजिए यहाँ पर, ठीक है। मैन पावर से रिलेटेड आप क्या लिखिए, डेवलपमेंट, ठीक है, सपोर्ट, कंस्ट्रक्शन, ठीक है, एप्लीकेशन और इम्प्लीमेंटेशन और इंडस्ट्रीज़, समझ रहे हैं। सो मैन पावर से रिलेटेड जो भी आपके दिमाग में वर्ड्स हैं उसको आप सेपरेटली लिख लीजिएगा। I hope you are getting it, ठीक है। जैसे ही आप ये चीज़ लिखेंगे आपका लगभग ट्वेंटी परसेंट वर्क हो चुका है, लगभग ट्वेंटी परसेंट वर्क हो चुका है। Okay, we will, uh, we will test it out, don't worry about it. तो अब आपको धीरे धीरे करके एस्से लिखना शुरू करना है। This is a very short trick. बस आपको क्या करना है, बस मेरी बात सुननी है और साथ में उस चीज़ को पूरा फॉलो अप करना है। जितना ज़्यादा आप फॉलो करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए ये चीज़ बेनिफिशियल रहेगी। ओके, तो अब आते हैं हम लोग, ये आप लोगों को I hope ये वाला पोर्शन आपको समझ में आ गया हो। दो वर्ड्स हमने उठाए, दो वर्ड्स से रिलेटेड जो भी हमको वर्ड्स जो भी दिमाग में पॉप होते गए, जो भी दिमाग में आते गए, उन सब शब्दों को मैंने एक जगह पर रख दिया। ठीक है, इसको आप साइड में रखिएगा, इसको अभी उस पेपर पर मत इंक्लूड करिएगा जिस पे आप ऐसे लिखने वाले हैं। ओके, नाउ अब आपको लिखना क्या है पहले वो चीज़ ध्यान में रखते हैं। इंट्रोडक्शन का, इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है, फिर बॉडी में क्या लिखना है और कंक्लूजन में क्या लिखना है। ठीक है, ये सब का सब क्या रहेगा, हमारा फार्मूला बेस्ड रहेगा, फार्मूला बेस्ड रहेगा। फार्मूला बेस्ड मतलब क्या कि हम लोग कुछ ट्रिक्स यूज़ करेंगे ताकि वो चीज़ें आपको समझ में आए और आप बढ़िया तरीके से ऐसे लिख पाए। ठीक है, नाउ इंट्रोडक्शन में क्या, सबसे पहले आपने टर्म वन और टर्म टू डिफाइन कर लिया। जैसे हमने क्या लिया, टेक्नोलॉजी एंड मैन पावर, हमने टर्म वन और टर्म टू पहचान लिया। टर्म वन था और ये टर्म टू था। So T one T two are the terms, clear. Now आपको फॉर्मूला क्या याद रखना है, डब्ल्यू स्क्वायर आर डब्ल्यू या डब्ल्यू डब्ल्यू आर डब्ल्यू, जैसे आप लोगों को सही लगे वैसे आप याद कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। नाउ पहला वर्ड डब्ल्यू का मतलब क्या है, डब्ल्यू का कि what is T one, what is T one. Second W का मतलब क्या होता है, what is T two, what is T two, ठीक है। अब पहले दो डब्ल्यू का मतलब समझते हैं, उसके बाद फिर आगे आर और डब्ल्यू वर्ड्स का मतलब समझेंगे। So what is T one, what is technology, उसके बाद what is man power. Okay, तो आपको क्या, what is technology, technology है क्या, आपको अब डेफिनेशन तैयार करनी है। ये कहाँ आप लिख रहे हैं, इंट्रोडक्शन में लिख रहे हैं। स्टार्ट कहाँ से करना है इंट्रोडक्शन का, व्हाट इज टी वन से करना है, ठीक है, what is term one. सो आप क्या लिखेंगे, technology plays a very crucial role in a man's life, we are all surrounded with the various technologies. ऐसे करके आप धीरे धीरे करके लिखेंगे, समझ रहे हैं? मतलब क्या हो गया, आपको टेक्नोलॉजी होती क्या है, ठीक है, विच, uh, मेक्स, आप हिंदी में भी लिख सकते हैं कि टेक्नोलॉजी क्या होती है। टेक्नोलॉजी के आप लिख सकते हैं कि टेक्नोलॉजी एक ऐसा आयाम है, एक ऐसी नई दुनिया प्रोवाइड करता है जहाँ पर इंसानों को बेहतर सुख सुविधा की उपलब्धि आराम से मिल जाती हो। ऐसा करके आप मतलब जो आपके दिमाग में पहला सेंटेंस बने व्हाट इज़, uh, टेक्नोलॉजी को लेकर के, तो वो आप लिख सकते हैं। क्लियर। सिमिलर वे में मैन पावर का मतलब क्या होता है, मैन पावर मतलब क्या हो गया कि कितने लोग हैं आपके साथ जुड़े, कितनी संख्या में लोग हैं जो आप काम करते हैं। मैन पावर के बारे में आप डेफिनेशन लिखेंगे, ठीक है। सो आपका पहला क्या होगा कि technology is a realm where human can survive, human can live their life very peacefully and easily. However man power, बात सुन, पूरे ध्यान से सुनो, however man power is related with the main construction and administration work throughout the society. Okay, ये आपने दोनों के बारे में आपने डेफिनेशंस लिखी है यहाँ पर, कौन सा, एक टेक्नोलॉजी और दूसरा मैन पावर के बारे में। सो शुरू के दोनों डब्लू आप क्या करोगे, टेक्नोलॉजी एंड मैन पावर के बारे में। कितने वर्ड्स लिखने हैं, मैं तो कहूँगा कि थोड़े ज़्यादा लिखिए, ठीक है, कम से कम कुछ ना सही तो बीस-बीस वर्ड्स के लिखिए या तीस-तीस वर्ड के लिखिए। अगर आपको और अच्छा आता है तो आप चालीस वर्ड्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। सो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है जितना बेहतर तरीके से आप सोच पाएंगे। I hope you all are getting it. Okay, so first task was what is term one, what is technology, what is term two, what is man power. इसके बारे में आप लोग लिखेंगे। मैं एक एग्जांपल लेकर के समझा रहा हूँ, ऐसे ही आपको हर एक जगह पर डीकंस्ट्रक्ट करके आपको इंट्रोडक्शन लिखना है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं आर और डब्ल्यू पर, ठीक है। हम लोग क्लियर कर लिए कि हमारे पास, हमारे पास क्या है, टी वन और T two, what is T one, what is T two clear हो चुका है। Now we are going to Talk about R. R talks about relationship, relationship, ठीक है। नाउ रिलेशनशिप कैसा है टर्म वन और टर्म टू के बीच का, टेक्नोलॉजी और मैन पावर के बीच का रिलेशनशिप कैसा है, ठीक है। अब देखिए, अगर टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा है तो क्या मैन पावर की रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी? नहीं। अगर मैन पावर बहुत ज़्यादा है तो क्या टेक्नोलॉजी की कमी कम पड़ जाएगा, टेक्नोलॉजी की ज़रूरत? नहीं। सो, मैं ये कह सकता हूँ कि it is a complex type of relationship, it is a complex type of relationship. तो थर्ड जो आपका पैराग्राफ बनेगा इंट्रोडक्शन में, पैराग्राफ कह लीजिए या थर्ड जो पूरा फ्रेम जो आपका रहेगा किसका, इंट्रोडक्शन का, भूमिका का, ठीक है। सो इंट्रोडक्शन का जो रहेगा वो आपका क्या रहेगा, तीसरा पोर्शन जहाँ पर आप लिखेंगे कि, कि दोनों के बीच का कैसा रिलेशनशिप है, कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, थोड़ा जटिल है या थोड़ा आसान है, या दोनों एक दूसरे को पूरक, पूरक का काम करते हैं, दे कंप्लीट ईच अदर, ऐसा करके आप दोनों के बीच का जो रिलेशनशिप रहेगा उसको आप डिस्क्राइब करेंगे अपने वर्ड्स में, अपने सही तरीके से। I hope you are getting it. Okay, now next, यहाँ पर भी आप दो तीन लाइनें लिखेंगे। मान लीजिए एक लाइन में आपके दस वर्ड्स आ रहे हैं तो तीस उस वर्ड्स तक आप लिखेंगे। एंड देन लास्ट जो डब्लू आपका बचता है, कौन सा लास्ट जो डब्लू है, दैट रिप्रेजेंट्स कि ये रिलेशनशिप जो आया वो क्यों important है, वाई इट इज़ important, ठीक है, why there should be a relationship between technology and man, man power. Okay, so मतलब दिमाग में क्वेश्चन आया why technology and man power has a particular relationship, आपके दिमाग में आना चाहिए ये, ये चीज़। देखिए आपको हमेशा क्वेश्चन पूछना है, what is technology, what is man power, ठीक है, आपके दो डब्ल्यू क्लियर हो गए। What is the relationship between, uh, technology and man power, technology और मैन पावर के बीच का रिलेशनशिप कैसा है। उसके बाद वाई टेक्नोलॉजी और रिलेशनशिप के बीच का जो रिलेशनशिप है वो क्यों है, ठीक है, वो क्यों है। तो मतलब क्या हो गया, अब क्यों है का क्या आप लिखोगे, मतलब मैं एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ, आप मुझसे बेहतर भी लिख सकते हैं, आप ऐसा कुछ नहीं कि आपके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज की ज़रूरत है, अगर आप बेसिक स्टूडेंट भी हैं तब भी आप ये बहुत आसानी के साथ लिख लेंगे, ठीक है। सो रिलेशनशिप क्यों है, जैसे आप लिखेंगे क्या कि always the technology is a little bit incomplete without human man force, because man power, if the man power isn't there, there is not possibility for the technology to build. ऐसे करके आप थोड़ा बहुत लिखेंगे उसके बारे में, रिलेशनशिप क्यों important है, रिलेशनशिप क्यों important है, बात समझ में आई, रिलेशनशिप क्यों important है, why the nature of this relationship is complex type, why, because technology is not fully independent of man power और man power is not completely independent of your technology. ऐसे करके आप रिलेशनशिप को थोड़ा सा डिस्क्राइब करेंगे। वाई, वाई, ये वाई आपके दिमाग में आना चाहिए, why this relationship is important. I hope you all are getting it. ये पूरा का पूरा आपका क्या काम करेगा, ये पूरा का पूरा आपका इंट्रोडक्शन का काम करेगा, या यूँ कहिए भूमिका का काम करेगा, ठीक है। और साथ में आपको ये बात याद रखनी है, आप चीज़ों को उस तरीके से लिखिएगा ताकि पढ़ने वाले को बहुत अच्छा लगे, उसका इंटरेस्ट जागे और वो आगे भी पढ़े। ये नहीं कि आप कुछ भी लिखना शुरू कर दिए, थोड़ा सा अपने आप को समय दीजिएगा, थोड़ा टाइम दीजिएगा। बाद में जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए बेनिफिशियल होता चला जाएगा ये चीज़, अगर आप यही चीज़ फॉलो करते हैं तो। बाकी मार्केट में तो बहुत सारे अदर ऑप्शंस भी हैं, ठीक है। सो आपको क्या याद रखना, W W R W introduction के लिए। ओके, नेक्स्ट बढ़ते हैं। Next formula is for body of essay, ठीक है, is for body of essay. The formula for this is B G I S. Now B G I S मतलब क्या हो गया? अब देखिए बी जी आई एस जो है यहाँ पर हर एक में थ्री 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 है, मतलब कुछ इस तरीके से B three, G three, I three and S three. Okay, अब एक्सप्लेन करते हैं B three, G three, I three और एस थ्री क्या है। ये जो थ्री है ये कुछ नहीं, तीन स्टेटमेंट है। क्या है? नंबर ऑफ स्टेटमेंट कितने होने चाहिए? तीन स्टेटमेंट होने चाहिए आपके बी के, तीन स्टेटमेंट होने चाहिए आपके जी के, तीन स्टेटमेंट होने चाहिए आपके आई के और तीन स्टेटमेंट होने चाहिए एस के। ठीक है, अब बात करते हैं बी, जी और आई और एस क्या क्या है। ओके, चलिए, तो, तो बी जी आई एस मतलब है पहला जो बी है, पहला जो आपका बी है, that stands for bad things, that stands for bad things, bad things. पहला जो आया B, B stands for bad things. Bad things मतलब पहले आप बुराई करेंगे, ठीक है। आप इस बात को याद रखिएगा कि आपका शुरू का जो इंट्रोडक्शन रहेगा ये पूरा का पूरा आपका, आप पूरी तरीके से अपने आप को फॉर में भी मत दिखाए, फॉर मतलब आप उसके साथ भी मत चलिएगा, आप उसके अगेंस्ट भी मत चलिएगा, जो भी स्टेटमेंट दिया है उसके, आप उस सब्जेक्ट को, उस टॉपिक को आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो। जो भी पढ़ेगा आपका, आपकी जो भी कॉपी आपकी पढ़े, पढ़ेगा, जो भी पर्सन पढ़ेगा, उसके अंदर में भी क्या होना चाहिए, वो भूमिका पढ़ रहे तो उसको लगना चाहिए कि दोनों के बीच में अभी जा कर के कुछ कड़ियाँ जुड़ रही हैं। शुरू शुरू में आप पूरी तरीके से डिक्लेयर नहीं करोगे कि आप, आ, कहना क्या चाहते हो, मतलब आप इसके पक्ष में हो या इसके विपक्ष में हो, आप शुरू में इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करोगे। बात समझ में आ रही है? आप इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं करोगे। नाउ अब जैसे आपको याद रखना बैड थिंग्स, बैड थिंग्स मतलब आपको बैड थिंग्स किसके बारे में बात करेंगे? जो भी, जैसे मान लीजिए आप टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ बैड थिंग्स लिखेंगे, ठीक है। कितने स्टेटमेंट लिखेंगे? तीन स्टेटमेंट लिखेंगे। जैसे आपको क्या यूज़ करेंगे, firstly technology is crucial, no, firstly technology is also very very harmful for the young generation because they are very much dependent on social media and all. तो ये फर्स्टली, उसके बाद सेकेंडली एंड थर्डली और मोस्टली, ऐसे करके आप तीन स्टेटमेंट लिखेंगे बैड थिंग्स के, जो बुरी बातें हैं। याद में रखिएगा, टेक-, टेक्नोलॉजी से जो बुरी बातें हैं या जो टॉपिक का जो आपका टर्म वन है, उस टर्म वन से जो तीन बुरी बातें हैं उसको आप लिखिए, तीन स्टेटमेंट को, ठीक है। अब धीरे-धीरे हम लोग क्या करें, धीरे-धीरे हम लोग पूरा का पूरा आपका निबंध, पूरा एस्से का हम लोग ढांचा तैयार कर रहे हैं। वंस ये पूरा का पूरा ढांचा अगर क्रिएट हो जाएगा, ये पूरा स्ट्रक्चर अगर क्रिएट हो जाएगा, सो आपका पूरा एस्से तैयार हो जाएगा। उसके बाद केवल और केवल उस पर पॉलिशिंग की ज़रूरत होगी, it will require nothing else, ठीक है। So first is bad things, आपको तीन स्टेटमेंट लिखने होंगे बैड थिंग्स, बैड थिंग्स के बारे में, ठीक है, बुरी चीज़ें क्या है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। उसके बाद गुड थिंग्स क्या है, G stand for good things क्या है, और गुड थिंग्स के बारे में आप तीन इसके पॉजिटिव एस्पेक्ट लिखेंगे, टेक्नोलॉजी के तीन पॉजिटिव एस्पेक्ट लिखेंगे। ओके, now I hope आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी। I stand for India, I stand for India. तो भारत के को मद्देनज़र रखते हुए भारत में टेक्नोलॉजी किस तरीके से है, किस तरीके से बेनिफिशियल है या किस तरीके से इस्तेमाल में आ रहा है, क्या है क्या नहीं है, इंडिया में इस चीज़ का कितना बड़ा योगदान है, जो भी आपके मन में जो चीज़ भावनाएँ उठती हैं किसी भी एक टॉपिक को लेकर के, उस टॉपिक को लेकर के इंडिया के, इन, इंडिया को पूरा मेन पटल पे रख करके या main you know under focus में रख करके आपको फिर लिखना है कि इंडिया में technology, how technologies are being used, how the man power and technologies are use, how the administration and technology work simultaneously. ऐसे करके आपको थोड़ा सा लिखना पड़ेगा इंडिया से रिलेटेड में। I hope you all are getting it. Okay, now India के बारे में भी आपको कितना स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा, तीन। इंडिया के बारे में मतलब इंडिया से रिलेटेड जो भी टॉपिक है उस, उसको लिखना पड़ेगा तीन statement. Clear? Last, last is S. S मतलब कि क्या करना चाहिए, what should, S stand for should, ठीक है, what should be done to fix the problem, what should be done to fix the problem, ठीक है। वापस से देखिए, बैड थिंग्स जो होते हैं वो निगेटिव, प्रॉब्लमेटिक और पेसिमिस्टिक बातें होंगी। कौन सी? बी जो होंगी बैड थिंग्स, बैड थिंग्स मतलब निगेटिव, पेसिमिस्टिक उसी का एक सिनोनिम है पेसिमिस्टिक, और क्या आपका प्रॉब्लमेटिक जो भी सिचुएशन है किसको, पूरे के पूरे टॉपिक को लेकर के, टेक्नोलॉजी एंड मैन पावर। मैंने अब यहाँ टेक्नोलॉजी लिखा है, लेकिन टेक्नोलॉजी एंड मैन पावर के बैड थिंग्स क्या क्या है, गुड थिंग्स क्या क्या है उसके टेक्नोलॉजी मैन पावर के। उसके बाद इंडिया का कितना, आ, कैसे किस तरीके से इंडिया वर्क कर रहा है टेक्नोलॉजी और मैन पावर के लिए। उसके बाद जो लास्ट है शुड, क्या करना चाहिए जिससे ये प्रॉब्लम जो मैंने प्रॉब्लम लिखी इंडिया के पर्यवेक्ष में, इंडिया को मेन अंडर माइक्रोस्कोप रख करके, तो उसको कैसे कम किया जा सकता है या किस तरीके से उस प्रॉब्लम को ख़त्म किया जा सकता है, उस प्रॉब्लम को ख़त्म किस तरीके से किया जाता है, व्हाट शुड बी डन। तो वापस से वी जी आई एस मतलब तीन तीन स्टेटमेंट आपको सबके लिखने हैं। जैसे B stand for bad things, bad things आपको तीन बुरी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी। G stand for good things, तीन गुड थिंग्स लिखनी पड़ेंगे। इंडिया को मेन फोकस में रख करके इंडिया में वो टॉपिक का जो रिलेवेंस है, जो भी आपका ऐसे टॉपिक जो भी आपको दिया हुआ होगा, उस टॉपिक में तीन, तीन स्टेटमेंट आपको इंडिया के रिगार्डिंग में लिखने हैं। और उसके बाद, उसके बाद व्हाट शुड बी डन, ठीक है, किस तरीके से प्रॉब्लम को फिक्स किया जा, जा सकता है, what should be done. Okay, now यहाँ पर इतने तक अगर आप लिखेंगे, मान लीजिए आप तीन स्टेटमेंट लिख रहे हैं एंड और प्रति स्टेटमेंट मान लीजिए कितने का है, मान लीजिए बीस का है, ठीक है, बीस वर्ड्स का एक स्टेटमेंट है। सो यहाँ पर साठ आ गए, यहाँ पर साठ आ गए और यहाँ पर आपके साठ आ गए, कितने हो गए एक सौ अस्सी। इसका मतलब क्या है, आपको एक सौ अस्सी से ज़्यादा लिखना है। तो मतलब क्या, आप मान लीजिए एक पर अगर आप और थोड़ा बढ़ा लीजिए, इसको चालीस कर लीजिए, तो ये एक सौ बीस, एक सौ बीस और एक सौ बीस, ये कुल मिलाकर के तीन सौ साठ हो रहे हैं, ठीक है। तो मतलब ऑब्वियस सी बात है, आपको कितना लिखना पड़ेगा, पर वर्ड साठ के अराउंड में लिखना पड़ेगा, तो एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी हो जाएगा। वैसे करके आप चीज़ें लिखेंगे तो ज़्यादा आपका एक स्ट्रक्चर बढ़िया तरीके से, बेहतर तरीके से तैयार हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आते हैं हम लोग किस पर, जो मेजर पोर्शन है जहाँ पर सबका ध्यान जाता है वो क्या है, कंक्लूजन पे। वो क्या है, कंक्लूजन पे। कंक्लूजन के लिए फॉर्मूला जो आपको याद रखना है वो है एस सी आर एफ, ठीक है। कंक्लूजन मतलब क्या होता है, कंक्लूजन में आप क्या करते हैं, आप कंक्लूड करते हैं टॉपिक को, समापन करते हैं टॉपिक का। किस तरीके से, तो समराइज़ करते हैं। सबसे पहले समराइज़ करें जो भी आपने अपने इंट्रोडक्शन में कहा, जो भी आपने बॉडी में कहा, जो भी आप कहना चाहते हैं उस चीज़ को आप समराइज़ करेंगे, ठीक है। मान लीजिए टेक्नोलॉजी और मैन पावर के बारे में आपने लिखा, समराइज़ कैसे करेंगे, समराइज़ सीधा लिख सकते हैं कि technology and man power goes hand in hand, but in few cases we have seen that man power can overpower the technology and the existence of technology is very very hard without man power. आप ऐसे करके कुछ लिख सकते हैं, समझ में आ रहा है। उसके बाद कॉम्प्लिकेशंस लिख सकते हैं।
The there is a lot of, uh, there are many countries who are underdeveloped and yet to be known about the upcoming technology. ठीक है, ऐसे करके आप चीज़ें लिखेंगे। सो, आप पहले डीकंस्ट्रक्ट करिए, आप सीधा का सीधा लाइनें लिखना शुरू करेंगे तो नहीं, सबसे पहले आप समराइज़ करने की कोशिश करिए। उसके बाद सी स्टैंड फॉर कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं उस चीज़ के, कॉम्प्लिकेशंस उसके क्या क्या हैं। ठीक है, टेक्नोलॉजी और मैन पावर अगर एक साथ में जाना है तो उसके लिए कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हैं, क्या उस चीज़ को दूर किया जा सकता है। आर स्टैंड फॉर रिजॉल्वेबल, क्या उस चीज़ को दूर किया जा सकता है, रिजॉल्व किया जा सकता है उस चीज़ को। और F stand for future, F stand for future. तो आपको इस सेंटेंस को ऐसे फ्रेम करना है कि सबसे पहले आप समराइज करेंगे टॉपिक को कि आप कहे क्या अभी तक, उसके बाद कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हैं, जैसे टेक्नोलॉजी एंड मैन पावर है, कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या है, there is lack of skill है, ठीक है, मैन पावर के अंदर लैक ऑफ स्किल है, लैक ऑफ स्किल के साथ में क्या है कि अंडर डेवलप्ड कई सारी कंट्रीज़ हैं तो वहाँ पर टेक्नोलॉजी अभी तक पहुँची नहीं है, चीज़ें ये भी हैं, ठीक है। साथ में education plays a very crucial role, exposure plays a very crucial role, ये सारे क्या हैं आपके कॉम्प्लिकेशंस में आएंगे। ओके, क्या ये कॉम्प्लिकेशंस को कम किया जा सकता है, रिड्यूस किया जा सकता है, क्या ये चीज़ें जो प्रॉब्लम बताई गई क्या ये रिजॉल्वेबल है? यस, इट इज़ रिजॉल्वेबल। ठीक है, तो आप ऐसे ही लिखोगे। नेक्स्ट लाइन में क्या लिखोगे, although there are many complication but yes it can be said that these problems are resolvable by empowering the youth, by educating them in a correct direction, as well as by upgrading their skills. As the day passes, the technology also improves, so the youngster should be fully equipped with, uh, the latest technology and all. आपको ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि कैसे आप कॉम्प्लिकेशंस बताएं, उसके बाद क्या ये चीज़ रिजॉल्व हो सकती है या नहीं हो सकती है, और उसके बाद आप बताएंगे फ्यूचर स्कोप कैसा रहेगा। फ्यूचर में आप क्लियर कर देंगे in, in the recent future और in the upcoming years we can see the technology and manpower will go hand in hand because the existence of both are somewhat interdependent on each other. ऐसे करके आप लिख सकते हैं। ठीक है, so this will be your conclusion, this will be your conclusion. Okay, now वापस से एक बार रिवाइज करते हैं। ठीक है, क्या करना है आपको, वापस से फिर पूरा एक एक करके रिवाइज करेंगे ताकि आप लोगों को पता लग जाए क्या करना है। ठीक है, सबसे पहला, सबसे पहला काम क्या रहेगा, सबसे पहला काम रहेगा हम, हमको डीकंस्ट्रक्ट करना है। डीकंस्ट्रक्ट के लिए हम लोग दो मेजर टॉपिक्स को हम लोग लेंगे, दो मेजर टॉपिक्स को लेंगे मतलब दो मेजर वर्ड्स को लेंगे। Let us suppose call the word T one and T two या टर्म वन एंड टर्म टू। ठीक है, so first of all you have to define what is term one, what is term two, relationship between term one and term two and why the relationship is important. वापस से कहूँगा, टर्म वन क्या है, टर्म टू क्या है, दोनों के बीच में किस तरीके का संबंध है, रिलेशनशिप कैसा है, और जो संबंध है, जो रिलेशनशिप है, वो क्यों ज़रूरी है। तो ये आप कहाँ लिखेंगे? इंट्रोडक्शन में लिखेंगे। क्लियर? नेक्स्ट, BGIS का मतलब क्या था? बॉडी एसे में क्या करना है आपको? BGIS body of essay में, बॉडी ऑफ एसे में आपको करना है, याद रखिए तीन स्टेटमेंट यूज़ करने हैं। कितने? तीन स्टेटमेंट। आप चार भी कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक उम्मीद है तीन रखिए, ज़्यादा बेहतर माना जाता है इसे। जितने भी टॉपर्स रहे यूपीएससी के, उनका यही कहना रहता है कि तीन statement is more than enough. ठीक है, सो तीन स्टेटमेंट में आपको वही मैं कह रहा हूँ, कंसाइज लिखना है, प्रीसाइज लिखना है, इधर उधर की गोल घुमावदार बातें नहीं करनी है, क्योंकि ये आपका यूनिवर्सिटी exam नहीं है। ठीक है, so B stand for bad things, तो तीन आप बैड थिंग्स लिखेंगे। ठीक है, उसके बाद तीन आप गुड थिंग्स लिखेंगे, और तीन आप इंडिया के सापेक्ष में इंडिया किस तरीके से इंडिया में है या इंडिया में किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, और आप तीन स्टेटमेंट लिखेंगे किसके? शुड के। तीन स्टेटमेंट लिखेंगे शुड के। शुड मतलब कि क्या ये चीज़ जो भी है उस वो ठीक किया जा सकता है, क्या प्रॉब्लम को रिजॉल्व किया जा सकता है, ठीक है, क्या क्या कदम उठा सकते हैं जिससे वो प्रॉब्लम रिजॉल्व हो सके, इंडिया के परिप्रेक्ष्य में रख करके भी आप इसको लिख सकते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका कौन सा बॉडी ऑफ एसे हो गया। Clear. Next last is your conclusion. Conclusion में आपको क्या लिखना है? कंक्लूजन में आपको फॉर्मूला याद रखना है S C R F. S C R F मतलब समराइज करना है आपको, ठीक है, आपको समराइज करना है, आपको साथ में क्या करना है, कॉम्प्लिकेशंस बतानी है दोनों के बीच की। दोनों के बीच की क्या बताएंगे आप, कॉम्प्लिकेशंस बताएंगे। साथ में कॉम्प्लिकेशन, क्या ये कॉम्प्लिकेशन सुधारे जा सकते हैं, क्या ये रिजॉल्वेबल हैं या नहीं है, और साथ में फ्यूचर में इसका क्या स्कोप रहेगा, फ्यूचर में इसका क्या स्कोप रहेगा या फ्यूचर किस तरीके से आप देख सकते हैं दोनों को अगर एक साथ लेकर के आप चलते हैं तो। ठीक है, यही तीन फॉर्मूले आपको बेहतर तरीके से ऐसे लिखने में मदद करेगा। अब देखिए, आपके पास अगर आप अभी तक पूरा लेक्चर अभी तक ध्यान से सुने हैं तो आपके दिमाग में काफ़ी सारे थॉट्स आ रहे हैं। मेरी उम्मीद, मैं आशा यही करता हूँ कि आप लोग साथ में लिख भी रहे होंगे कुछ कुछ चीज़ें। ठीक है, सो अब आपका काम क्या है, मैं जो भी टॉपिक दे रहा हूँ या दूंगा आगे चल करके, आपको सबसे पहले क्या करें, टेक योर टाइम। मैं एक ही ऐसे देता हूँ, दो ऐसे की मैंने बात की थी, मैं एक ऐसे देता हूँ, टेक योर टाइम, दो घंटा लीजिए, तीन घंटा लीजिए, बट क्या करिए आप उसको थोड़ा अच्छे से प्रिपेयर करिए। अच्छे से प्रिपेयर करिए मतलब क्या करिए, सबसे पहले आप थोड़ा सा सेंटेंसेस वगैरह ना आप एक साइड में लिख लीजिए। जैसे, जैसे वापस एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने एक साइड में रफ शीट में मैंने लिख लिया कि टर्म वन का डेफिनेशन क्या है, सॉरी टर्म वन का डेफिनेशन क्या है, टर्म टू का डेफिनेशन क्या है, दोनों के बीच का रिलेशनशिप क्या है और दोनों के दोनों किस तरीके से दोनों के बीच के रिलेशनशिप important है। ओके, नेक्स्ट मैंने क्या लिखा, तीन स्टेटमेंट मैंने लिख दिया बैड, उसके बारे में तीन स्टेटमेंट गुड लिख दिया, तीन स्टेटमेंट इंडिया के रिगार्डिंग और तीन स्टेटमेंट मैंने लिख दिए आपके करना क्या चाहिए उसके रिगार्डिंग में। ठीक है, उसके बाद कंक्लूजन में मैं क्या लिखूँगा कि समराइज़ करूँगा, उसके बाद उसके कॉम्प्लिकेशंस बताऊँगा, ये कॉम्प्लिकेशन सुधारे जा सकते हैं कि नहीं, और साथ में आपका फ्यूचर में इसको किस तरीके से देखा जा सकता है। ये जो पूरा का पूरा आपका जो पोर्शन है, ये पूरा का पूरा आपका आप एक साइड में लिख लीजिए। ठीक है, उसके बाद आप उसको बेहतर शब्दों के साथ में, कनेक्टिंग वर्ड्स के साथ में यूज़ करके आप उस एस्से को और खूबसूरत और बढ़िया बना सकते हैं। जैसे, जैसे आपने मान लीजिए समराइज़ कर लिया, उसके बाद कॉम्प्लिकेशंस के पहले आप लिख सकते हैं although, although there are few complications regarding implementation of technology in hand with man power. बात समझ रहे हैं? सो, ऐसे करके आप लोग, आप लोगों को लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट, ऑल दो, उसके बाद ऑल दो छोड़िए, उसके बाद, uh, आप लिख सकते हैं कि there no doubt there is और there are some complications with technology and man power going hand in hand, but these are completely resolvable. बात समझ रहे हैं? उसके बाद आप फ्यूचर स्कोप लिखेंगे। थोड़ा सा ऐसे वर्ड्स आप यूज़ करिए जो कि कनेक्ट कर सकें। और ये वर्ड्स कहाँ से आएंगे, सवाल ये है, ये वर्ड्स आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अगर मैं नहीं प्रोवाइड करता हूँ सो मेक श्योर करिए पहले आप लिखना शुरू करिए। पहले दुनिया भर की चीज़ें छोड़िए, पहले दुनिया भर के गाइडेंस को छोड़िए, ठीक है। एक गाइड को फॉलो करिए और वही, आ, मतलब आप मुझे फॉलो कर रहे हैं, बिल्कुल मुझे फॉलो करिए। किसी और का अगर आपको अच्छा लग रहा है आप उसको फॉलो करिए। लेकिन जितना ज़्यादा आप इस मार्केट में भटकेंगे आप उतना ज़्यादा कंफ्यूज होंगे, ठीक है। सो मेरी राय यही है कि अभी आप, अ, अगर ये वीडियो देख रहे हैं सो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अब मैं जो कुछ भी ऐसे का टॉपिक दूं उसको आप लिखिए और उसको सबमिट करिए, TELEGRAM पर ही सेंड कर दीजिए। उससे फ़ायदा क्या होगा, मैं खुद इवैल्यूएट कर दूंगा, बाकी जो चीज़ें रहेंगी बाकी आपका प्रैक्टिस होती रहेगी। और ये जो एसे वगैरह रहते हैं यहाँ पर practice is very veyimportant. वहाँ पर क्या, practice is very very veyimportant, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे इस चीज़ का उतना ज़्यादा आप बेहतर होते चले जाएंगे। ये एक दिन दो दिन की बात नहीं है कि आप एक दो दिन में कर लेंगे, नहीं, ये चीज़ प्रैक्टिस से आती है। It will take time, आपको दिन भर के एक दो घंटे ही देने हैं, एक दो घंटे ही देंगे और आप देखेंगे within a span of two weeks आपके अंदर बहुत बेहतर तरीके से कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा। एंड उसके बाद जब आप ऐसे लिखेंगे तो आप और बेहतर तरीके से ऐसे लिख पाएंगे।
Slow and steady wins the race. तो अभी धीरे धीरे करके शुरुआत करते हैं, उसके बाद आप वैसे ही अपने गंतव्य, अपने रिजल्ट, अपने जो आपका डिज़ायर्ड गोल है वहाँ तक पहुँच पाएंगे। Okay, now now it's time to test this particular theory. ठीक है, मैंने टॉपिक TELEGRAM पर भेज दिया है, मैंने कल ही भेजा था दो बजे, अभी तक उसका कोई सबमिशन ऐसा कुछ आया नहीं, बट अगर आप अभी तक नहीं लिखे हैं सो आप मेक श्योर करिए उसका केवल एसे टॉपिक वन उठाइए। ठीक है, TELEGRAM का लिंक जो रहेगा वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, आप एसे टॉपिक वन या एसे टॉपिक टू उठाइए, जो भी आपको सही लगे, जो भी अभी आप देख पा रहे हो, अ, TELEGRAM पर होगा, एसे वन एसे टू में से जो भी आपको चूज़ करना है choose it and then start writing it, and then start writing it. जितना लिखेंगे उतना बेहतर आप होते चले जाएंगे। फॉर्मूलेज बस याद रखिएगा। ओके, नाउ साथ में क्या याद रखना है कि प्रैक्टिस जितना रहेगा, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा बेहतर होते चले जाएंगे। Okay, so I will end this video क्योंकि आप लोगों का टाइम बहुत प्रीसियस है, तो मेक श्योर करिए अपनी तैयारी जारी रखिए। Thank you so much for watching this video. ठीक है, लिखना शुरू करिए, वेट मत करिएगा। If you are new to my channel please make sure to subscribe it, share it with your friends, like this particular video. और अगर कोई और सजेशन या कोई और डाउट या मैंने कुछ अगर गलत बोल दिया है या कुछ ऐसा हो गया है सो प्लीज़ मेक श्योर करिए कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, क्योंकि I am also a learner itself, learner in the sense कि जीवन में हमेशा सीखते रहना चाहिए। कभी कभार गलती से मुँह से फंबल हो जाता है या कभी कुछ वर्ड्स इधर उधर हो जाते हैं, नो डाउट अबाउट इट, क्योंकि मैं कुछ ऐसा स्क्रिप्ट नहीं रेडी करता हूँ। ठीक है, अगर कुछ भी ऐसा है so feel free to comment it down. अगर ये वीडियो पसंद आए सो अपनी राय भी कमेंट में लिखिए कि आपको पसंद आया, आपको चीज़ें सही लगी या कहाँ पर मैं इम्प्रूव कर सकता हूँ, इसके बारे में भी आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, क्योंकि कमेंट ही हैं आपके जो एक फीडबैक का काम करते हैं। ठीक है, सो इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। सो वापस से रिक्वेस्ट करूँगा, प्लीज़ मेक श्योर करिए like this particular video. Okay, और साथ में TELEGRAM का जो, अ, लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, preparation जारी रखिए। जय हिंद, जय भारत।